नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। तो भाई खबर तो आप लोगों को मिली गई होगी, रेलवे ग्रुप डी ने एग्ज़ाम का फ़ेज़ वन का शेड्यूल जारी कर दिया है। फ़ेज़ वन का शेड्यूल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। उम्मीद तो नहीं थी कि सत्रह तारीख को ये लोग एग्ज़ाम आप लोगों का फिक्स रखेंगे, लेकिन इन्होंने ये कार्य कर दिया। रेलवे बहुत लंबे समय से आप लोग जानते ही हैं कि अपने नोटिस को निकालता रहा कि इस दिन एग्ज़ाम होगा, लेकिन अंत में आके इन्होंने तीन साल बाद आप लोगों की एग्ज़ाम की डेट को कंफर्म कर दिया है। CCAAs वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा तो दिल दुखा, जिस कार्य में हम लोग लगे हुए थे वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं वकील से बात करके अभी भी प्रोसेस जारी है, क्योंकि दूसरा वकील हायर किया है। हो सकता है कि एग्ज़ाम पे स्टे हम जो है लगा सके, लेकिन कोई उम्मीद अब दिखेगी नहीं दिखेगी वो तो बातें आगे करने के बाद ही होगा। बाकी उसकी कोई अपडेट होगी मैं आप लोगों को दूंगा, लेकिन अभी आप लोग थोड़ा सा वेट करो, ठीक है। उसकी जानकारी आप लोगों को विनोद जी और रवि जी प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर नोटिस ऑफ एग्ज़ाम शेड्यूल है। फ़ेज़ वन का एग्ज़ाम सत्रह से पच्चीस तारीख तक आप लोगों का चलेगा अगस्त में। और यहाँ पर जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, इसे भी आप पढ़ लेना। और बोल रहे कि link for viewing the exam city and date and downloading of travel authority S C S T candidate will be made live latest by ten hours. अब जो है नौ आठ दो हज़ार बाईस को ये चीज़ निकाल देंगे, जो लिंक जो है व्यू करने का होगा एग्ज़ाम सिटी और डेट को। और ई कॉल लेटर एग्ज़ाम से जो है चार दिन, एग्ज़ाम डेट से चार दिन पहले ये आप लोगों को प्रोवाइड कर देंगे। और इसके नीचे छठा point, Aadhaar link biometric authentication of candidate will be done in the exam centre. Biometric का ये आप लोगों को बोल रहे हैं एग्ज़ाम सेंटर पे होगा। तो क्या क्या चीज़ें आप लोगों को लेके जानी पड़ेगी वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। देखो भैया, इस टाइम पे आप लोगों को पढ़ाई बहुत ज़्यादा करनी है, बिना पढ़ाई के काम नहीं चल पाएगा। मैंने आप लोगों को previous papers पहले भी प्रोवाइड कर दिए थे हिंदी इंग्लिश में, ग्रुप डी के जो एक्सप्लेनेशन के साथ है, अभी भी प्रोवाइड कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि बिना previous papers के आप लोगों को पता नहीं चल पाएगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है किस पैटर्न में आता है। तो जाइए डिस्क्रिप्शन से ग्रुप डी के पेपर्स ले लीजिए, अभी भी है, प्राइस बहुत कम रखा हुआ है, जाकर देखेंगे तो पता चलेगा। और बाकी बेस्ट ऑफ लक आपके एग्ज़ाम के लिए, और तैयारी करो यार, पढ़ाई करोगे तभी अब आप लोगों का कार्य हो पाएगा, क्योंकि पढ़ाई के बिना कुछ भी यहाँ पर संभव नहीं है। तो जान लगा दो, आप लोगों के पास अभी समय है, तो अभी थोड़ा सा ही समय है, ज़्यादा नहीं है। तो बेस्ट ऑफ लक आपके एग्ज़ाम के लिए। बाकी मैं आगे की अपडेट आप लोगों को ग्रुप डी मॉडिफिकेशन लिंक पे ज़रूर दूंगा। हम लोग बात कर रहे हैं, देखते हैं क्या होता है, अब कितना जल्दी ये प्रोसेस आगे बढ़ता है, मैं आप लोगों को सब कुछ बताता हूँ। पहले वाला केस तो हमारा डिसमिस हो गया, उसकी जानकारी आप लोगों को दे दी थी। कहीं ना कहीं देखो उम्मीद यही थी कि जीतेंगे, लेकिन नहीं हो पाया। हम लोगों का पहली में ही जो है जज ने ना सुनकर उस केस को जो है डिसमिस कर दिया। बाकी जो भी अपडेट होगी मैं आपको आगे दूंगा। बाकी आप लोग पढ़ो यार, बेस्ट ऑफ लक आपके एग्ज़ाम के लिए। डिस्क्रिप्शन में पेपर्स के लिंक है एक्सप्लेनेशन के साथ। धन्यवाद। अंत में जाते जाते थोड़ा सा मुझे बुरा तो लगा CCAAs वाले बच्चों के लिए, बट क्या कर सकते हैं यार, रेलवे को जिस कार्य को करना चाहिए था वो कार्य ना करके उन्होंने जो है यहाँ पर आप लोगों को पता है कि क्या आप लोगों के लिए किया है। धन्यवाद।